Welcome guys, welcome to my channel. आज हम लोग आरपीएससी का pgt economics का जो question paper हमने स्टार्ट किया हुआ था, जिसके ऑलरेडी हम 74 क्वेश्चंस डिटेल में डिस्कस कर चुके हैं। आज हम इसके 75 क्वेश्चन से डिस्कस करना स्टार्ट करेंगे। इसके अलावा अगर आप चैनल पर नए हैं, आपको नहीं पता तो आपको पता होना चाहिए कि हम बहुत लंबे समय से economics के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस को सॉल्व कर रहे थे, जिसके अंदर आपको डिफरेंट डिफरेंट सेट के exam, KVS, NVS, UGC NET, SET exams के सभी previous year question papers channel पर मिल जाएँगे। और हरियाणा का जो htet economics का एग्ज़ाम नवंबर में होने वाला है, उसके प्रीवियस ईयर सारे के सारे आपको चैनल पर मिल जाएँगे। अगर आपको वो प्लेलिस्ट नहीं मिलती तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं। और जैसे ही htet economics का नोटिफिकेशन आता है, वैसे ही हम इम्पोर्टेंट टॉपिक्स डिस्कस करना ये सब स्टार्ट कर देंगे। आज का हमारा पहला जो क्वेश्चन है, इसके अंदर देखिए क्या बोला गया है। पहले क्वेश्चन में पूछा गया है, which of the following is the base year of wholesale price index of Rajasthan. Rajasthan का जो होलसेल प्राइस इंडेक्स है उसका आपसे बेस ईयर पूछा है। तो होलसेल प्राइस इंडेक्स का जो बेस ईयर है अकॉर्डिंग टू राजस्थान 1999 से लेकर 2000, ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, which of the following is not a part of Bhamashah Yojana Rajasthan. Bhamashah एक योजना है जो कि राजस्थान की गवर्नमेंट ने चलाई है। तो अभी पूछा है कि जो भामाशाह योजना है इसका क्या चीज़ जो है पार्ट नहीं है। फर्स्ट ऑप्शन है वुमेन एम्पावरमेंट, सेकंड ऑप्शन है फाइनेंशियल इंक्लूजन, थर्ड ऑप्शन है social audit and fourth option है payment of subsidy in cash to beneficiary. अब यहाँ पर आप इस क्वेश्चन का आंसर तभी दे सकते हो जब आपको जो भामाशाह योजना है जो राजस्थान सरकार ने चलाई थी उसके बारे में कुछ पता हो। तो ये योजना 15 अगस्त 2014 को चली थी। इस योजना के अंदर वुमेन्स को एम्पावर करने के लिए गवर्नमेंट ने ये योजना चलाई कि उन तक किसी भी तरीके से फाइनेंशियल जो हेल्प है वो पहुँचे, वो आत्मनिर्भर बने। तो ये जो है राजस्थान की गवर्नमेंट का इसका मेन एम था। तो आप ये कह सकते हो वुमेन को एम्पावर करना इसका पार्ट था, फाइनेंशियल इंक्लूजन वित्तीय समावेशन करना भी इसका पार्ट था, और जो वुमेन्स तक किसी भी रूप में, चाहे वो सब्सिडी के रूप में या कैश के रूप में वुमेन एम्पावरमेंट को हेल्प करने के लिए बेनिफिट्स पहुंचाना, ये भी इस योजना का पार्ट था। सोशल ऑडिट, सोशल ऑडिट क्या होता है? सोशल ऑडिट होता है जब हम क्या करते हैं, मेजर करें, अंडरस्टैंड करें, जो एक स्ट्रेटेजी बनाई जाती है उसको मेजर करने की जो सिचुएशन होती है उसको हम बोलते हैं सोशल ऑडिट, जो कि इस स्कीम का पार्ट नहीं है। और हमसे यही क्वेश्चन में पूछा है क्या जो है भामाशाह योजना का पार्ट नहीं है, तो ऑप्शन नंबर थर्ड इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है which of the following project was launch during DG fest in Kota. क्या हुआ था, कोटा के अंदर एक डीजी फेस्ट हुआ। अब यहाँ पर ये बोला है इनमें से कौन सा प्रोजेक्ट जो है उस टाइम लॉन्च किया गया था। तो फर्स्ट ऑप्शन है ई मित्र प्लस, सेकंड ऑप्शन है आई स्टार्टअप, थर्ड ऑप्शन है I nest and fourth option है राज मेल। ये भी राजस्थान के अंदर चलाया गया था और ये कब चलाया गया था, 2017 में। ठीक है, डीजी फेस्ट कोटा के अंदर जो प्रोग्राम जो है स्टार्ट किया गया था वो था स्टार्टअप इंडिया। स्टार्टअप इंडिया क्या था कि स्टार्टअप इंडिया में राजस्थान की गवर्नमेंट ने स्टार्टअप्स को प्रमोट करने के लिए 500 करोड़ का बजट भी जो है प्रोवाइड किया था। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा डीजी फेस्ट कोटा के अंदर ई स्टार्टअप जो है वो चलाए गए थे, उनको प्रमोशन दिया गया था, उनको हेल्प प्रोवाइड की गई थी। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला, अगला क्वेश्चन देखिए, which of the following has the highest weightage in Rajasthan index of agriculture production. Question में बोला है कि राजस्थान का जो इंडेक्स है एग्रीकल्चर प्रोडक्शन का, उसके अंदर सबसे ज़्यादा जो वेट है, वेटेज जो है किसको दी गई है। फर्स्ट है सी, सीरियल्स, मतलब अनाज, जिसमें, अ, बाजरा, मक्का, ज्वार ये सब आएगा, ये पल्सेस, दालें, ठीक है, दलहन दालें वगैरह, ऑयल सीड जितने भी तेल्स होते हैं वो, स्पाइसेस होते हैं सारे के सारे मसाले। तो अगर हम बात करें स्पेशली राजस्थान के एग्रीकल्चर प्रोडक्शन इंडेक्स की, तो वहाँ सबसे ज़्यादा जो वेटेज मिला था वो था अनाज को। तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया है which of the following is known as as a paper gold. अब पेपर गोल्ड इनमें से किसको कहा गया था? फर्स्ट ऑप्शन है डॉलर को, सेकंड ऑप्शन है स्पेशल ड्राइंग राइट्स को, थर्ड ऑप्शन है यूरो करेंसी को, फोर्थ ऑप्शन है यूरो डॉलर को। तो आप लोगों को पता है जो पेपर गोल्ड कहा गया था जब आईएमएफ बना था तो उस टाइम स्पेशल ड्राइंग राइट्स जो है आईएमएफ ने लॉन्च किया था और इसी को हमने पेपर गोल्ड का नाम दिया था। तो ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या पूछा गया है, which type of following financial assistance is not provided by World Bank. Question में ये कह रहा है इनमें से कौन सी वित्तीय सहायता वर्ल्ड बैंक द्वारा प्रोवाइड नहीं की जाती। फर्स्ट है मॉडर्नाइजेशन ऑफ रेलवे, रेलवे को मॉडर्नाइजेशन के लिए पैसा प्रोवाइड करना, पावर प्रोजेक्ट्स के लिए पैसा देना, डेवलपमेंट ऑफ नेशनल हाईवे के लिए पैसा देना and for improving balance of payment. आप लोगों को इस क्वेश्चन का आंसर देने के लिए पता होना चाहिए कि वर्ल्ड बैंक किसके लिए लोन प्रोवाइड करता है। तो वर्ल्ड बैंक को आपको पता है पहले हम आई बी आर डी के नाम से जानते थे, industrial bank for reconstruction and development. तो ये क्या करता है, डेवलपमेंट करने के लिए या कुछ बनाने के लिए पैसा देता है। तो आप देखो ऑप्शन नंबर फर्स्ट में रेलवे का मॉडर्नाइजेशन करना है, ऑप्शन नंबर सेकंड में जो पावर प्रोजेक्ट्स हैं उनके लिए पैसा देना एंड ऑप्शन नंबर थर्ड में हाईवे के लिए पैसा देना। ये सब काम वर्ल्ड बैंक के हैं। लेकिन बैलेंस ऑफ पेमेंट को अगर आपको इम्प्रूव करना है तो आप आईएमएफ के पास जाओगे, ना कि वर्ल्ड बैंक के पास। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका option number four right answer हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में बोला गया गया है who invented the physical quality of life index 1979। जीवन की भौतिक गुणवत्ता वाला जो इंडेक्स है वो किन्होंने खोजा? इस क्वेश्चन का राइट आंसर आपका मॉरिस डी मॉरिस आएगा। तो ऑप्शन नंबर सेकंड इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which of the following is the supreme authority of World Trade Organization. इनमें से कौन सी जो अथॉरिटी है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की सबसे सुप्रीम अथॉरिटी मानी जाती है? फर्स्ट ऑप्शन है मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस, सेकंड ऑप्शन है जनरल काउंसिल, थर्ड ऑप्शन है council for trade related aspect of intellectual property right फोर्थ ऑप्शन है committee of trade and development. तो आप लोगों को पता है वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन जो है ट्रेड से रिलेटेड जितने भी जितने भी बड़े बड़े क्या होते हैं कॉन्फ्रेंसेस होते हैं, तो वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन में जो सबसे बड़ी कॉन्फ्रेंस होती है वो होती है मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस। और जो मिनिस्ट्रियल कॉन्फ्रेंस में क्या होता है, इसकी जो मेंबर कंट्रीज होती हैं ना, वो क्या करती हैं, दो साल में एक बार आती हैं और इनकी मीटिंग होती है और ट्रेड से रिलेटेड जो भी इश्यू होता है उसको सोल्व किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, from which year UNDP is publish human development report continuously. अब यहाँ पर ये बोला गया है UNDP United Nation Development Programme, ये क्या पब्लिश करती है, एचडीआई पब्लिश करती है। ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट को पब्लिश इसने कब करना शुरू किया? ऑप्शन क्या दिए हैं आपको, उन्नीस सौ इक्यानवे, उन्नीस सौ नब्बे, उन्नीस सौ पचानवे, दो हज़ार एक। तो यूएनडीपी ने 1990 से ह्यूमन डेवलपमेंट रिपोर्ट को हर साल पब्लिश करना स्टार्ट किया। तो ऑप्शन नंबर सेकंड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, in Ricardo view which of the following was the cause of comparative cost difference. अब यहाँ क्वेश्चन में बोला गया है इनमें से किस ऑप्शन से आपको ये लगता है कि जो कंपैरेटिव कॉस्ट का एडवांटेज है, तुलनात्मक लागत का जो अंतर है, जो कि इंटरनेशनल ट्रेड का सबसे बड़ा कारण है। फर्स्ट है टेक्नोलॉजिकल एडवांसमेंट की वजह से तुलनात्मक कॉस्ट में डिफरेंस आता है, प्रॉफिट डिफरेंस की वजह से, difference in labour cost of production या नन ऑफ अबव। अब आप लोगों को पता है जो रिकार्डो ने तुलनात्मक लागत का जो सिद्धांत दिया था इंटरनेशनल ट्रेड का, उसमें उन्होंने ये बात समझाई थी कि इंटरनेशनल ट्रेड होने का सबसे बड़ा रीज़न यही होता है कि क्या होता है, जो भी फैक्टर ऑफ प्रोडक्शन होते हैं ना, उत्पादन के साधन, चाहे वो लेबर हो या कैपिटल हो, जिस भी देश में जो संसाधन अवेलेबल होता है वहाँ पर उसकी कॉस्ट में डिफरेंस होता है। जैसे इंडिया में लेबर से प्रोडक्ट बनाना इजी है तो इंडिया के अंदर लेबर की कॉस्ट कम आएगी। और यूएसए अगर हम एग्जांपल में ले तो यूएसए में कैपिटल सस्ता है, तो क्या होता है, लेबर की कॉस्ट में डिफरेंस होने की वजह से ही क्या होता है, इंटरनेशनल ट्रेड होता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में आपसे पूछा है which of the following condition show the Pareto optimality in production. ये क्वेश्चन काफ़ी इजी है, तो आपको ये बताना है कि इनमें से कौन सी जो इक्वेशन है पैरेटो की ऑप्टिमेलिटी को शो करती है और किसके अंदर, प्रोडक्शन के अंदर पैरेटो ऑप्टिमेलिटी को क्या करती है, शो करती है। तो आपने इस क्वेश्चन का आंसर नीचे कमेंट सेक्शन में देना है, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए भी एक क्वेश्चन जो सबसे आसान होता है उसको छोड़ती हूँ और आपको विद रीजंस के साथ इस क्वेश्चन का जो है आंसर देना है। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, according to 2011 census what was the female literacy rate in Rajasthan. अब आप लोगों को पता है ये राजस्थान का question paper है, इसीलिए आपने देखा 7 से 8 क्वेश्चन राजस्थान की पॉलिसी से आएंगे। अब ये पूछ रहा है 2011 की जनगणना के अनुसार राजस्थान में फीमेल की लिटरेसी रेट क्या रहेगा। तो फीमेल का लिटरेसी रेट राजस्थान के अंदर 52.12% था, तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, which of the following is not a cause of environment degradation. इनमें से कौन सा एक कारण नहीं है पर्यावरण के ह्रास होने का। अब आप ऑप्शन पढ़िए, ऑप्शन में है skill development, poverty, industrialisation, luxury lifestyle. आज हम क्या कर रहे हैं, अपने लग्जरी लाइफस्टाइल के लिए संसाधनों का शोषण कर रहे हैं। इंडस्ट्रियलाइजेशन की प्रोसेस ने भी इन्वायरमेंट को हार्म किया है। पॉवर्टी की वजह से भी हमने सभी जंगल्स को काट दिया है, लकड़ी का यूज़ हम भोजन बनाने के लिए कर रहे हैं। तो स्किल डेवलपमेंट, अगर किसी को भी स्किल डेवलपमेंट होता है, किसी भी ह्यूमन में स्किल का विकास होता है, तो उसकी वजह से इन्वायरमेंट को कोई लॉस नहीं होगा। तो इसीलिए इस क्वेश्चन का right answer option number first आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला गया है, इन अ डोमर मॉडल, यहाँ पर बोला है आपके पास change in investment upon investment greater है ये production capacity, aggregate productivity, marginal productivity. अब ये बोला गया है कि अब जो है एक इकोनॉमी क्या फेस करेगी अगर ये सिचुएशन इकोनॉमी में है। तो आप लोगों को पता है इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा होने की मतलब है लोगों के पास इनकम ज़्यादा है, ठीक है, इनकम ज़्यादा है और आप जो है ये साइड क्या हो जाएगी, ये डिमांड साइड हो गई, change in investment upon investment क्या हो जाएगी आपकी, इस इक्वेशन में देखिए ये वाली change in investment upon investment ये आपकी एग्रीगेट डिमांड साइड हो जाएगी और ये आपका थीटा और अल्फा जिसको मार्जिनल प्रोपेंसिटी टू सेव और प्रोडक्टिविटी ऑफ कैपिटल बोलते हैं, ये आपकी हो जाएगी एग्रीगेट सप्लाई साइड। अब क्वेश्चन में क्या बोल रहे हैं, एग्रीगेट डिमांड ज़्यादा है एग्रीगेट सप्लाई से, तो एक तरह से आप क्या बोल सकते हो, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है, इन्वेस्टमेंट ज़्यादा है, इसका मतलब इकोनॉमी में इनकम ज़्यादा होगी, इनकम ज़्यादा होगी तो लोग ज़्यादा डिमांड करेंगे, ज़्यादा प्रोडक्शन होगा, तो ये वाली जो सिचुएशन है इकोनॉमी को बूम की तरफ लेके जाएगी। इस सिचुएशन में इकोनॉमी बूम में होगी, तो ऑप्शन नंबर थर्ड आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, which of the following is not a method of collecting primary data. इनमें से कौन सा एक मेथड नहीं है जिससे आप प्राइमरी डाटा को कलेक्ट करते हैं। फर्स्ट है क्वेश्चनियर। अगर आप क्वेश्चनियर बनाते हो, क्वेश्चंस बनाते हो और लोग उसका आंसर देते हैं तो वो प्राइमरी डाटा का सोर्स होता है। आप डायरेक्ट किसी का पर्सनल इंटरव्यू लेते हो तो वो भी आप फेस टू फेस उस पर्सन से क्वेश्चन पूछ रहे हो तो वो भी आपका प्राइमरी डाटा होता है। लेकिन डाटा जो भी पब्लिश हो चुका है, चाहे वो स्टेट गवर्नमेंट हो या किसी और गवर्नमेंट ने पब्लिश किया हो, लेकिन आप पब्लिश डाटा का यूज़ करते हो तो ये आपका सेकेंडरी डाटा होता है। तो ऑप्शन नंबर थर्ड यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, which of the following is not an essential of sampling. यहाँ पर ये पूछ रहे हैं अगर आप क्या करते हो, सैम्पलिंग करते हो तो उसमें क्या चीज़ होना ज़रूरी नहीं है। फर्स्ट है रिप्रेजेंटेटिवनेस, सेकंड है take each item of population, third homogeneity and fourth आपका क्या रहेगा, एडुकेट मतलब पर्याप्तता। अब आप देखिए, हम पॉपुलेशन में से सैंपल इसलिए तो लेते हैं ताकि वो पूरी पॉपुलेशन का रिप्रेजेंटेटिव करे। तो यहाँ पर फर्स्ट ऑप्शन तो होना चाहिए। सेकंड ऑप्शन देखिए, सेकंड ऑप्शन है कि आपका एडुकेसी होनी चाहिए। एजुके एडुकेसी का मतलब होता है पर्याप्तता, मतलब आपका सैंपल जो आपने ऑब्जेक्टिव ध्यान में रखकर लिया है उसके लिए पर्याप्त होना चाहिए। तो ये ऑप्शन भी यहाँ पर बिल्कुल सही है। एंड होमोजिनिटी, होमोजिनिटी का मतलब है आपके सैंपल के अंदर समरूपता होनी चाहिए, आपके डाटा में ज़्यादा वेरिएशन नहीं होना चाहिए, तो आपका समरूप भी होना चाहिए। लेकिन हर एक पॉपुलेशन में से आप आइटम लो, ये कोई ज़रूरी नहीं है। तो इसीलिए ऑप्शन नंबर सेकंड यहाँ आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है, which of the following condition there will be a complete crowding out effect. पहले आपको पता होना चाहिए कि क्राउडिंग आउट इफेक्ट होता क्या है। क्राउडिंग आउट इफेक्ट एक ऐसा इफेक्ट होता है जब गवर्नमेंट क्या करती है, गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर करने की वजह से, गवर्नमेंट के खर्च करने की वजह से क्या होता है, रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ जाती है और रेट ऑफ इंटरेस्ट के बढ़ जाने से प्राइवेट इन्वेस्टर इन्वेस्ट नहीं करता। ठीक है, अब क्वेश्चन में बोला है क्राउडिंग आउट इफेक्ट कब पूरा होगा, जब आपका एल एम कर्व जो है वो परफेक्टली इनइलास्टिक होगा या इलास्टिक होगा। I S curve perfectly inelastic होता है and I S curve is perfectly elastic. तो मैं आपको डायग्राम बना के दिखा देती हूँ। जब आपका एल एम कर्व, जिसको आप money demand and money supply से शो करते हो, वो परफेक्टली इनइलास्टिक होता है और आपका I S curve perfectly elastic होता है। ऐसी सिचुएशन में मान लो गवर्नमेंट ने कर दिया एक्सपेंडिचर, गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर करने की वजह से सिर्फ रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ता है और I S curve में शिफ्ट आता है और रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ता है, और इस सिचुएशन में प्राइवेट इन्वेस्टर इन्वेस्ट नहीं कर पाता। तो यहाँ पर जब आपका एल एम कर्व परफेक्टली क्या होगा, इनइलास्टिक होता है, तब आपका क्राउडिंग आउट तो होता है लेकिन कंप्लीट क्राउडिंग आउट इफेक्ट आता है। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, अगले क्वेश्चन में क्या बोला है कि which of the following statement is not correct, इनमें से कौन सी स्टेटमेंट करेक्ट नहीं है। फर्स्ट देखिए, मॉनेटरी पॉलिसी तब ऑपरेट करेगी जब एल एम कर्व में शिफ्ट आएगा। ये बात सही है, आपका L M curve money demand and money supply में जो इक्विलिब्रियम है उससे निकलता है, तो मॉनेटरी पॉलिसी का संबंध एल एम कर्व से है ही, तो मॉनेटरी पॉलिसी तभी ऑपरेट करेगी जब आपका एल एम कर्व या तो राइटवर्ड शिफ्ट होगा या लेफ्टवर्ड शिफ्ट होगा। तो फर्स्ट स्टेटमेंट तो करेक्ट है। सेकंड स्टेटमेंट पढ़िए, फिस्कल पॉलिसी तब ऑपरेट करेगी जब I S curve में शिफ्ट होगा। तो आप लोगों को पता है I S curve क्या दिखाता है, I S curve आपका सेविंग और इन्वेस्टमेंट या कह सकते हो प्रोडक्ट मार्केट में संतुलन को दिखाता है। तो जब गवर्नमेंट, गवर्नमेंट एक्सपेंडिचर को बढ़ाएगी तभी I S curve में शिफ्ट आएगा, या और भी रीज़न हो सकते हैं। तो यहाँ पर फिस्कल पॉलिसी ऑपरेट करेगी तब I S function में शिफ्ट आएगा, ये स्टेटमेंट भी करेक्ट है। रह गया आपका दो ऑप्शन कि I S curve is more elastic and L M curve is less elastic, तब मॉनेटरी पॉलिसी मोर इफेक्टिव होगी। ये बात भी सही है। यहाँ क्वेश्चन में ये बोल रहे हैं कि आपका I S curve जो है वो क्या रहेगा, मोर इलास्टिक रहता है एंड एल एम कर्व जो है वो लेस इलास्टिक होता है। L M curve less elastic होता है तब आपकी मॉनेटरी पॉलिसी मोर इफेक्टिव होती है। आपको याद रखना है कि मॉनेटरी पॉलिसी तब मोर इफेक्टिव होती है जब आपका L M curve less elastic होता है। और अगर इसका उल्टा हो जाता, इस वाली थर्ड और फोर्थ इक्वेशन को आप देखिए, यहाँ पर ऑप्शन नंबर फोर जो है ना आपका राइट आंसर नहीं है। और ये कैसे राइट नहीं है ये मैं आपको समझाती हूँ। यहाँ पर देखिए फोर्थ ऑप्शन में क्या बोला है, I S function क्या होगा, मोर इलास्टिक होगा, मतलब इस तरह से बनेगा, एंड एल एम कर्व आपका लेस इलास्टिक होगा। अभी आपने क्या पढ़ा, I S curve more elastic और एल एम कर्व लेस इलास्टिक। तो ऊपर क्या बोला है, monetary policy is more effective, तो यहाँ पर मॉनेटरी पॉलिसी मोर इफेक्टिव होनी चाहिए, लेकिन स्टेटमेंट में क्या गिवन है, fiscal policy is more effective. अब मैं आपको इसका डायग्राम दिखाती हूँ, आपको ये चीज़ क्लियर हो जाएगी। देखिए डायग्राम के अंदर क्या है, सबसे पहले क्या बोला है, I S curve ये हो गया, ये आपका एल एम कर्व हो गया, ठीक है, ये दोनों यहाँ पर संतुलन में है। अब आपसे क्वेश्चन में क्या बोला है, IS curve आपका मोर इफेक्टिव है, मोर इफेक्टिव का मतलब फ्लैट है, एल एम कर्व आपका लेस इफेक्टिव है, जो आपने टेढ़ा सा बना लेना है। अब आपको बताना है कि कौन सी पॉलिसी इफेक्टिव है। अब आप क्या करो, पहले जब IS curve more effective हो और L M curve less elastic है, तब आप क्या करो, तब आप अपनी मनी सप्लाई में चेंज करो। इसका मतलब है आप अपने एल एम कर्व में शिफ्ट लेके आओ। जब आपका एल एम कर्व शिफ्ट आएगा तो आप खुद देखोगे आप ई वन पॉइंट पर आ जाते हो और आपकी इनकम का लेवल वाई से बढ़कर वाई वन हो जाता है। ये तो हो गया। तो आपको क्या समझ आया, यहाँ पर इनकम वाई से वाई वन हो जाती है, तो आपने क्या देखा, मॉनेटरी पॉलिसी ने काम किया और मॉनेटरी पॉलिसी यहाँ पर ज़्यादा इफेक्टिव है। अब आप देखो आपका IS और एल एम का पहले ई पॉइंट पर संतुलन में है, उसके बाद आपने क्या किया, अब आपने ये सोचना है कि हम अब IS में शिफ्ट नहीं करते, अब हम क्या करते हैं, एल एम में शिफ्ट करते हैं। अब हम क्या करते हैं, एल एम में हम पहले शिफ्ट कर चुके हैं, अब हम IS curve में शिफ्ट करते हैं। अब आप देखो जब आप IS में शिफ्ट करोगे ना, मतलब गवर्नमेंट के एक्सपेंडिचर में या फिस्कल पॉलिसी का यूज़ करते हो, तो आपका संतुलन का पॉइंट ई टू आता है। और ई टू पॉइंट पर एक तरफ आपका रेट ऑफ इंटरेस्ट बढ़ रहा है, दूसरी तरफ आपकी इनकम बढ़ तो रही है लेकिन वाई टू हो रही है। इसका मतलब आपको क्या पता लगा, इनकम, इनकम वाई से वाई वन, वाई से वाई वन होना ज़्यादा इफेक्टिव है, जबकि वाई से वाई टू ये कम बढ़ रही है। इसका मतलब आपको क्या समझ आया कि जब हमारा IS curve हो मोर मोर इलास्टिक और एल एम कर्व हो लेस इलास्टिक, उस सिचुएशन में आप अगर मॉनेटरी पॉलिसी का यूज़ करते हो तब आपकी इनकम ज़्यादा बढ़ती है, इनकम वाई से वाई वन बढ़ेगी, तो आपकी कौन सी पॉलिसी इफेक्टिव होगी, मॉनेटरी पॉलिसी इफेक्टिव होगी। लेकिन आपके अब आप ऑप्शन नंबर फोर की तरफ देखिए, ऑप्शन नंबर फोर में क्या गिवन है, ऑप्शन नंबर फोर में गिवन है जब आपका IS curve more elastic होता है और L M curve less elastic होता है तो फिस्कल पॉलिसी मोर इफेक्टिव होती है। लेकिन अभी हमने क्या देखा कि मॉनेटरी पॉलिसी इफेक्टिव होती है, तो इसीलिए ये ऑप्शन आपका रॉन्ग हो गया, ये ऑप्शन आपका राइट है। आपसे यहाँ पर रॉन्ग ऑप्शन ही पूछा था, तो इसीलिए ऑप्शन नंबर फोर आपका राइट आंसर हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन देखिए, in a Harrod Domar model of growth which of the following is visualise as a maximal feasible rate of growth. इस क्वेश्चन में बोला है कि हैरोड डोमर के हिसाब से किस ग्रोथ रेट को सबसे ज़्यादा विजुअलाइज या फ्लेक्सिबल ग्रोथ रेट के रूप में जाना जाता है। तो वो ग्रोथ रेट होती है नेचुरल ग्रोथ रेट, जो आपको ये बताती है कि आपके पास रिसोर्सेज जो भी हैं उनमें कितना पोटेंशियल है और कितनी ग्रोथ हम कर सकते हैं, हमारे पास जो भी अपनी लेबर हैं, जो भी रिसोर्सेज हैं। तो इसीलिए इसी ग्रोथ रेट को हम फिजिबल रेट ऑफ ग्रोथ के नाम से भी जानते हैं, मैक्सिमम फिजिबल ग्रोथ रेट। तो ऑप्शन नंबर फर्स्ट यहाँ पर आपका क्या हो जाएगा, राइट आंसर हो जाएगा। आज हमने 93 तो क्वेश्चंस डिटेल में कर लिए हैं, बाकी आने वाली एक वीडियो और आएगी और सभी क्वेश्चंस इसके सॉल्व हो जाएंगे। अगर आपको 92 क्वेश्चंस नहीं आ रहा तो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में दोबारा से पूछ सकते हैं, वरना वीडियो को दो बार देखना आपको पक्का आ जाएगा। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक करना, शेयर करना एंड सब्सक्राइब करना। इस question paper की पीडीएफ आपको अगली वीडियो में डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। Thank you so much for watching this.